आपको बताने माला हूँ आटिस्टिक डिसॉर्डर इसके बारे में यह अक्सर बच्चों में दिखाई देता हैं और इसकी शुरुवात तीन साल के पहले होती है इसके बात्चीत नहीं करता है इसके बात्चीत नहीं रहेंगे यह कोई इशारों के साथ में या फिर बाडी पार्ट जैसे अपन हीते हैं बात्चीत करने के समय अपना कुछ हल चल उती है वैसी हो हल चल नहीं करेगा बात करने के समय बाकी जो बच्चे उनके साथ में उसके कुछ रिष्टे नहीं होंगे और बाकी बच्चों के साथ में कुछ हसी मजा करना खुशिया बाटना या उनके भावनाओं के साथ जूड़ जाना ऐसा भी नहीं होते हैं उनकी भावना जो है एक दम फ्लैट रहे थी है, मतलब ना दुख है, ना सूख है, ना खुशी है, ऐसा एक दम ब्लैंक, ऐसा फेस रहता है, और उनमें ऐसा कुछ नजर, भावना कुछ भी चेहरे के उपर नजर नहीं आती, ये लोग इशारों से बिलकुली बात्चित नहीं या फिर उनका कोई एकादे वस्तूं के साथ में ऐसा प्रियोकुपिशन होता है, कि वोई वस्तू पकड़ के बैठेंगे, वोई शब्द पकड़ के बैठेंगे, या कोई भी चीज एकादे ऐसी पकड़ के बैठेंगे, कि वो वहां से अपना लक्ष अलग करेंगे ही नही यह बाकि बच्चों के साथ में खेलते नहीं है, बाकि उनके साथ में भावना से जूड़ना नहीं, हसी मजाक नहीं, खुशे आबाटना नहीं, खेलना नहीं, एक ही अबजेक्ट को पकड़ के रखना है, एक ही वस्तु पकड़ के रख दिया, एक ही व्यक्ति को पकड़ के र लोग लगता कि यह स्कीजोफर्णिया जैसी बिमारी ऐसा कुछ लोगा कहना है मर्या पॉटिस्टिक डिसॉर्ड और जैसे उमर बढ़ जाती वैसे वैसे लोग अच्छे हो सकते हैं या फिर इनका डेवलोप्मेंट स्कीजोफर्णिया में हो सकता है क्योंकि उनका सोशल तो इसमें वो उनका डेवलोप्मेंट ही होता नहीं परापर और यह एक स्कीजोफर्णिया बच्पन का ऐसा कुछ लोगों का कहना था कि बच्पन का स्कीजोफर्णिया है कुछ लोगों का स्कीजोफर्णिया बाद में डेवलोप हो जाता है मतलब एक्चिली रहता है यह माबाब को कांसिलिंग करना उनका डेवलोप्मेंट करने के लिए स्पेशल एजुकेशन बच्चों को देना कुछ दवाई ट्राय कर सकते हैं जिससे उनको सेडेशन ना हो भूभी हो सकता है और कुछ इसमें फायदा हो सकता है जैसे इस उमर बढ़ते जाएंगी वैसे वैसे इसमें फरक हो सकता है या फिर कुछ केसे में यह स्कीजोफरनेया में उनका डेवलोप्मेंट हो सकता है या उनको स्कीजोफरनेया जैसी बीमारी हो सकती है मेंली इनका जो है वो प्रेंटल कांसिलिंग माबाब के साथ में कांसिलिंग बच्चों के बाकी बच्चे बड़े परवरिश करना है जरूरी है काफी सारे बच्चे है कि इनको ऐसा प्रॉबलम है और उटिस्टिक बेहवियर यह प्रॉबलम है ऐसे और उटिस्टिक डिसॉर्डर है तो उनको ज़रूर वीडियो शेयर कीजिए गा ताकि लोगों में एक एजुकेशन हो जाएंगा बच्चों के लिए क्या कर सकते हैं वह प्रॉपर ट्रीटमेंट लेंगे अपने अपने डॉक्टर के पास में जाएंगे इसका इलाज कर लेंगे के इनका इनका जो आिक्यू है यह सकता कि नॉर्माल है ज़र की करते है या फिर अपन यह इसलएक सब्सक्राइस कर दो लिधा लोगों को शेयर करो थांक्यू मुर्स थांक्स परवचिंग्स झाल झाल